आप देख रहे हैं नवोदय टाइम्स Punjab Kesari TV. जिस तरीके से पहाड़ों के ऊपर बरसात हो रही है और उसका वजह से दिल्ली के अंदर भी जो लगातार बाढ़ जैसे हालात हो रहे हैं। दिल्ली के निचले इलाकों में अगर Yamuna की बात करें तो जिस तरीके से पहाड़ी क्षेत्रों पे बरसात हो रही है, ऐसे में हथनीकुंड बैराज से पानी छोड़ा गया है, जिसकी वजह से दिल्ली के निचले इलाकों में बाढ़ आ गई है। Yamuna के आसपास रहने वाले लोग को बाहर जो है सरकार की मदद से, प्रशासन की मदद से बाहर निकाला जा रहा है, लेकिन अभी भी कई लोग जो है फंसे हुए हैं, लेकिन उनको बाहर निकाला जा रहा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से Yamuna का पुल पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है और उसके ऊपर से जो जाने वाली जो ट्रेनें हैं वो भी पूरी तरीके से बंद कर दी गई है। लेकिन अगर बात करें, Yamuna खतरा के निशान से ऊपर बह रही है और जिस तरीके से जो Yamuna का जो स्तर है वो 207 के आसपास जो है वो पहुंच चुका है। लेकिन जिस तरीके से जो निचला इलाका था Yamuna का वो पूरा डूब चुका है, करीब पाँच पाँच छः छः फीट जो है पानी भरा हुआ है। लेकिन जिस तरीके से वहाँ के जो लोग रहते थे उनको प्रशासन की मदद से बाहर निकाला गया है और साथ ही साथ उनको रहने की व्यवस्था जो है वो की गई है। लेकिन जिस तरीके से हालात हैं, आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि जिस तरीके से लोग जो है अपने नाव में अपना सामान जो है वो निकाल रहे हैं और क्योंकि जिस तरीके से इन लोगों ने यहाँ पर Yamuna के किनारे अपनी झुग्गी झोपड़ी जो है वो डाल रखी थी, लेकिन जिस तरीके से बरसात का पानी यहाँ पर पहुँचा है जिससे कि हाड़ जैसे जो बाढ़ जैसे हालात जो है वो पैदा हो गए हैं। लेकिन प्रशासन इस पूरे मामले पर नज़र बनाए रखा है और जिन लोगों को जो भी ज़रूरत है या टेंट की जिसमें जो लोग रह रहे हैं उनमें जो है वो देख रहा है। दिल्ली से कमल कुमार कंसल, नवोदय टाइम्स, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।